Hello friends, this is S P Singh and welcome to smarter everyday. प्यारे दोस्तों, आज हम लोग पढ़ेंगे कंप्यूटर क्या होता है। अगर मैं बात करूं, देखिए आपके पास जो एक सब्जेक्ट है आपका शिक्षा के तकनीकी परिप्रेक्ष्य, ठीक है, यह उसका Topic है और मोस्टली यूनिवर्सिटीज़ में कॉमन Topic है शिक्षा के तकनीकी परिप्रेक्ष्य। और कंप्यूटर पढ़ेंगे, कंप्यूटर के साथ ही साथ हम लोग थोड़ा सी थोड़ी सी जानकारी हम ओवरहैड प्रोजेक्टर की भी लेंगे, जो कि अपने आप में ही एक इंपॉर्टेंट Topic है, जहां से रिलेटेड क्वेश्चन पूछ ही लेता है। ओवरहैड प्रोजेक्टर क्या है, बहुत ज़्यादा नहीं पढ़ेंगे इसके बारे में, बस थोड़ी अवधारणा इसकी जान लेंगे ताकि बस समझ में आ जाए कि ओवरहैड प्रोजेक्टर होता क्या है। उसके बाद हम लोग कंप्यूटर को थोड़ा डीपली समझेंगे, क्योंकि यहाँ से तो पूछना ही पूछना है। कंप्यूटर की अवधारणा पढ़ पढ़ लेंगे और उसके बाद फिर बात आएगी आगे कंप्यूटर शिक्षा के क्षेत्र में कंप्यूटर का उपयोग कि मतलब बहुत इंपॉर्टेंट Topic है। शिक्षा के क्षेत्र में कंप्यूटर का उपयोग पूछ लेगा, विशेषताएं इसकी पूछ सकता है। तो इस प्रकार से आज की क्लास आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाली है। आप लास्ट तक बने रहेंगे तो बहुत कुछ सीखने वाले हैं। कंप्यूटर आजकल हर एक व्यक्ति, आ, हम आप सभी लोग यूज़ कर रहे हैं। कंप्यूटर के तौर पे हम लोगों के पास स्मार्टफोन है, है ना, तो आप सभी को यूज़ पता है क्या है, लेकिन एक शब्दों का चयन भी तो होता है, उनको भी हमें समझना है। हम एग्जाम में ये थोड़ा सा लिख देंगे कि हम लोग जो है इन सब चीज़ों का यूज़ करते हैं, मूवीज देखते हैं कि दुनिया भर, लेकिन एक सटीक तरीके से एक सही मेथड होना चाहिए। तो आज हम इसको जानेंगे, समझेंगे और पढ़ लेंगे। ओवरहैड प्रोजेक्टर को पहले समझ लेंगे कि ओवरहैड प्रोजेक्टर होता क्या है। चलिए बहुत ही आसान से पहले पहले शब्दों में समझ लेंगे। और आपको बता दूं कि आज ये चैप्टर आपका खत्म हो रहा है इसी क्लास के साथ, जिसका नाम था शैक्षिक तकनीकी में जनसंचार माध्यम। अब जो नेक्स्ट क्लास होगी उसमें आपका नया चैप्टर होगा सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी की प्रस्तावना, जिसमें हम लोग समझेंगे सूचना का अर्थ क्या होता है, सूचना की परिभाषाएं क्या होती हैं। ये आपका नया चैप्टर होगा, तो फिर उसको आगे डिस्कस करते हैं। तो चलिए अभी हम समझते हैं ओवरहैड प्रोजेक्टर क्या होता है। ओवरहैड प्रोजेक्टर की अगर बात करें तो ओवरहैड प्रोजेक्टर का जो कॉन्सेप्ट है वो कोई नया कॉन्सेप्ट नहीं है कि नया कॉन्सेप्ट निकल कर के आया है, नई चीज़ निकल कर के आई है, ऐसा कुछ नहीं है। द्वितीय विश्व युद्ध के समय शस्त्र सेवाओं में जवानों के संरक्षण के लिए, शिक्षण के लिए उपकरण का उपयोग किया जाता था। अक्सर जब शिक्षक कक्षा कक्ष में श्यामपट्ट पर लिखते हैं तो उनकी पीठ कक्षा में बैठे छात्रों की तरफ हो जाती है। भाई जाहिर सी बात है, जब हम लोग क्लास में ब्लैक बोर्ड के ऊपर लिख रहे होते हैं तो उस समय हमारी पीठ स्टूडेंट्स की तरफ हो जाती है।
इस कारण कक्षा में अनुशासनहीनता, भाई हम लोग अगर ब्लैक बोर्ड पे लिख रहे हैं तो बच्चा पीछे, कई बार ऐसा सुनने को मिलता है जब हम लोग ब्लैक बोर्ड पे पढ़ा रहे हैं तो सर इसने हमें मार दिया है ना, सर ये हमारे पेंसिल चोरी कर रहा है, किताब निकाल रहा है, दुनिया भर के बच्चों के, है ना। या फिर अगर बड़ी क्लास में भी हैं तो तब भी बच्चे शैतानी करने लगते हैं जब टीचर नहीं देख रहा होता है, तो अनेक समस्याएं उत्पन्न हो जाती हैं। और शिक्षक और छात्र के बीच में जो संप्रेषण होता है उसकी प्रभावशीलता थोड़ी कम हो जाती है। इसी समस्या का निवारण करने के लिए कि ये सिचुएशन क्रिएट ना हो, जब तक क्लास में टीचर रहे पूरी तरीके से हर एक स्टूडेंट के साथ आई कांटेक्ट में रहे, इस समस्या का निवारण ओवरहैड प्रोजेक्टर, ओवर माने ऊपर से, हेड माने सिर के, सिर के ऊपर से, इसका अर्थ हो गया प्रोजेक्टर की सहायता से आसानी से ये हो जाता है। कैसे? प्रोजेक्टर को कक्षा में प्रदर्शन मेज यानी कि जो सामने टेबल होता है उस पर रख जा, रखा जाता है। शिक्षक जो होता है वह छात्रों की ओर उन्मुख होकर के प्रोजेक्टर में तैयार जो भी कुछ वो अपना बना करके लाया है ट्रांसपेरेंसी रखता है और फिर प्रोजेक्टर का संचालन करता है। प्रक्षेपित सामग्री छात्रों के सामने आती है, जो भी कुछ पढ़ाना है टीचर को वो सब स्टूडेंट के सामने आ जाता है और शिक्षक आवश्यकता के अनुसार उसको एक्सप्लेन करता जाता है। ओवरहैड प्रोजेक्टर जो है वह समस्त प्रक्षेपित होने वाले प्रोजेक्टर्स में सबसे सरल प्रक्षेपित होने वाला प्रोजेक्टर होता है। इसके द्वारा अट्ठारह गुणे बाईस पॉइंट पाँच सेंटीमीटर आकार की तैयार ट्रांसपेरेंसी को बड़ा करके जो इस फॉर्मेट में तैयार है उसको हम इस फॉर्मेट में ला सकते हैं जूम करके। इसमें शिक्षक छात्रों के सामने रहता है, है ना, और आई टू आई कांटेक्ट भी बना रहता है। ट्रांसपेरेंसी हाथ से भी बनाई जा सकती है, उन पर संदेश, डायग्राम और स्क्रैच आदि विवरण अंकित किया जाता है। आवश्यकता पड़ने पर इन्हें टाइप कराकर फोटोकॉपी जेरोक्सी मशीन द्वारा भी तैयार कर लिया जाता है। टाइपिस्ट को देते हैं तो वो भी टाइप करके तैयार कर देता है जो भी कुछ हमको क्लास में एक्सप्लेन करना होता है। अब है ओवरहैड प्रोजेक्टर का उपयोग क्या है, देखिए यूज ऑफ ओवरहैड प्रोजेक्टर। इसके उपयोग के लिए सॉफ्टवेयर पतली ड्राई एसीटेट सीट पर तैयार किया जाता है, जिन्हें ट्रांसपेरेंसी भी कहते हैं। प्रदर्शित की जाने वाली सामग्री को प्रोजेक्टर की शीशे की सीट पर रखकर प्रकाश व्यवस्था को चालू कर देते हैं। प्रकाश व्यवस्था को चालू करने का मतलब है लाइटिंग उसमें से ऑन कर देते हैं और स्क्रीन यानी कि पर्दे पर जो प्रतिकृति यानी कि जो इमेज होती है उसको फोकस व्यवस्था द्वारा समायोजित कर लेते हैं। आप लोगों ने, आप लोग समझ रहे होंगे हो सकता है इस बात को, है ना, कि मतलब पीछे से लाइट सामने पर्दे पर लाइट डाली जाती है और जो भी कुछ उसमें फीड होता है वो सामने प्रेजेंट हो जाता है बच्चों के।
ट्रांसपेरेंसी बनी हुई अथवा छपी हुई मोहक रंगों में मुख्य विषयों जैसे शरीर रचना, विज्ञान एवं जीव विज्ञान आदि के छात्रों में बहुलता से उपलब्ध है। आवश्यकता पड़ने पर ड्राई एसिडेट या सेलुलाइट सीट पर चाइना ग्राफ पेंसिल अथवा वैक्स पेंसिल से लेखन सामग्री, डायग्राम आदि प्रदर्शित करने पर स्वयं शिक्षण करते समय कक्षा में ही या कक्षा से पहले शिक्षक या संप्रेषण जो संप्रेक्षणकर्ता होता है वो सब बना लेता है। तो ये हो गया इसका उपयोग। अब हम जानते हैं कंप्यूटर क्या होता है। सभी लोग जानते हैं कंप्यूटर को हिंदी में संगणक कहते हैं और बहुत ही मतलब सभी लोग जानते हैं कंप्यूटर क्या होता है, लेकिन फिर भी आज हम लोग इसको डिस्कस करके जाएंगे। आप ये ना समझे कि अरे हमको तो पता ही है कंप्यूटर में क्या क्या होता है, हम क्या ही पढ़ें इसमें। लेकिन जब आप ऐसा होता है मैं मेरे प्यारे दोस्तों कि पहले हम लोगों को लगता है कि अरे ये Topic हमको आता है, अरे ये भी हमको आता है, छोड़ो इसमें ये है। लेकिन जब हम एग्जाम में लिखने को बैठते हैं उस समय वो सब कहाँ गायब हो जाता है किसी को पता नहीं। आप इस बात से हमारी सहमत भी होंगे क्योंकि मैं भी उस दौर से गुजरा हूँ। पहले लगता है कि अरे ये तो आता है, ये तो बहुत सरल चीज़ है, इसमें क्या ही पढ़ना है ना। लेकिन वही चीज़ जब एग्जाम में आ जाती है, पहले देख करके हम बहुत खुश, अरे यार वाह ये Topic पूछ लिया, कितना सरल है, अभी इसको बहुत बढ़िया से लिखेंगे, मजा आ जाएगा। जब पेन से लिखना शुरू करते हो तब फिर सब गायब हो जाता है, माइंड कतई एकदम प्लेन हो जाता है, ऐसा लगता है कोरा कागज हो गया है, कुछ भी समझ में नहीं आता कि इसमें हम लिखें क्या। इसीलिए किसी भी आसान चीज़ को इतना आसानी से मत लिया करो और हर एक चीज़ को डीपली समझो, डीपली जानो। चलिए परिचय, इंट्रोडक्शन। देखिए, आज के समाज के निर्माण में विज्ञान और तकनीकी महत्वपूर्ण भूमिका का निर्वाह कर रहे हैं। आज विज्ञान टेक्निक सब कहाँ पहुँच गया है, बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निर्वाह कर रहे हैं। व्यक्ति पूरी तरीके से साइंस पर ही डिपेंड हो गया है, टेक्नोलॉजी पर डिपेंड हो गया है। विज्ञान और तकनीकी के प्रभाव ने आज के व्यक्तियों का जो दृष्टिकोण है, जो पॉइंट ऑफ व्यू है, वैज्ञानिक बना दिया है। और समाज और समाज में जीवन के प्रत्येक क्षेत्र में सार्थकता प्राप्त करने के लिए विज्ञान और तकनीक के सिद्धांतों और परिणामों को क्रियान्वित करना प्रारंभ कर दिया है। वर्तमान समय में जो यंत्रीकरण है इसका बोलबाला है। इसके अंतर्गत मनुष्य के बहुत से कार्यों को यांत्रिक प्रणालियों द्वारा स्थानांतरित कर दिया जाता है ताकि व्यक्ति की यंत्रवत कार्यों से अवकाश मिल सके और वह सृजनात्मक कार्यों में अपना समय लगा सके। यंत्रीकरण की इस दिशा में कंप्यूटर की एक विशेष भूमिका बन गई है।
नित्य प्रति बदलने वाली सामाजिक आर्थिक संरचना में शिक्षा के गुणात्मक स्वरूप पर बहुत बल दिया जा रहा है, जिससे कि शिक्षा जगत में यंत्रीकरण एवं कंप्यूटरों का जमाना आ गया है। छात्रों की बढ़ती हुई संख्या को देखते हुए उनके लिए उत्तम तरीके से शिक्षण अधिगम यानी कि टीचिंग लर्निंग की परिस्थितियाँ जो हैं उत्पन्न करके ज्ञान के संचार प्रवाह में कंप्यूटर को प्रभावशाली माध्यम माना जा रहा है। तो आगे बढ़ जाते हैं और ऐसा लगता है कि आज के ज़माने में ऐसा लगता है कि कंप्यूटरों ने शिक्षा के क्षेत्र में एक प्राविधिक और सामाजिक क्रांति ला दी है। विद्वानों का कथन है कि कंप्यूटर का समाज के विकास पर वही प्रभाव पड़ेगा जो मुद्रालय और छपी हुई पुस्तकों का जनजीवन और शिक्षा संप्रेषण तथा संरचना पर पड़ा था। तो उपरोक्त आधार पर कहा जा सकता है कि भविष्य की दुनिया के स्वरूप का निर्माणकर्ता एक शक्तिशाली विद्युत कंप्यूटर ही हो सकता है, जो बीसवीं शताब्दी के उत्तरार्ध में एक अभूतपूर्व विलक्षण आविष्कार सिद्ध हुआ और इसके द्वारा मनुष्य समाज में ऐसी क्रांति का जन्म हुआ है जो जीवन शास्त्र में हुई क्रांति के समान नाटकीय सिद्ध हो सकती है। तो प्यारे दोस्तों, यह इस प्रकार से थोड़ा कंप्यूटर का कुछ अवधारणा है और अब हम जानेंगे कि शिक्षा के क्षेत्र में कंप्यूटर किस प्रकार से यूजफुल है। शिक्षा के क्षेत्र में कंप्यूटर का उपयोग, आपका ये जो चल रहा है सब्जेक्ट, जब तक ये खत्म नहीं हो जाएगा तब तक हम दूसरा सब्जेक्ट शुरू नहीं करेंगे, इसको फटाफट से कंप्लीट कर लेते हैं। शिक्षा के क्षेत्र में कंप्यूटर का क्या उपयोग हो सकता है, इस संबंध में मनोवैज्ञानिकों और शिक्षाविदों ने भी विचार प्रकट किए हैं। कंप्यूटर विद्यार्थियों के लिए उपयुक्त समय सारणी का निर्माण कर सकता है। वह योग्यता के आधार पर विद्यार्थियों का वर्गीकरण कर सकता है। कंप्यूटर विद्यार्थियों को प्रगति संबंधी रिपोर्टों को अच्छी प्रकार से संभाल कर रख सकता है, फीड कर सकता है डाटा को, उनसे संबंधित गोपनीयता भी बनाए रखता है। और विषय वस्तु सीखने के लिए विद्यार्थियों को जिन सामग्रियों की जरूरत होती है उन सामग्रियों में, उन सामग्रियों और छात्रों में वह तालमेल भी बनाए रखता है। विद्यार्थियों से संबंधित जितनी भी आवश्यक सूचनाएँ हैं उनका वह संग्रह कर आवश्यकता पड़ने पर विद्यार्थियों के पथ प्रदर्शन के लिए, उनको आगे का रास्ता दिखाने के लिए अध्यापकों, परामर्शदाताओं तथा अन्य संबंधित व्यक्तियों को दे देता है। इस प्रकार से कुछ यूज़ हैं, जैसे सीखने की दृष्टि से कंप्यूटर शिक्षण सामग्री को छात्र विशेष या छात्रों के दलों में बांट सकता है। किसी भी शिक्षण संस्थान में प्रशासनिक समस्याएं जटिल होती जा रही हैं, इन्हें कंप्यूटर के माध्यम से विभिन्न युक्तियों का प्रयोग करके कुछ ही समय में सुलझा दिया जाता है। यथानियुक्ति, प्रोन्नति, चयन परीक्षा, चयन सूची आदि। इससे ये लाभ होते हैं, प्रशासनिक समस्याएं जल्दी हल हो जाती हैं और इन समस्याओं को सुलझाने के मानसिक तनाव से प्रशासनिक अधिकारी बच जाते हैं और उनके समय की बचत होती है और वे इस समय का सही और सदुपयोग भी कर सकते हैं। ठीक है, तो यह कंप्यूटर के कुछ उपयोग थे। अब हम लोग जानते हैं कंप्यूटर की कुछ विशेषताएं हैं। क्या विशेषता है कंप्यूटर की? कंप्यूटर एक ऐसा संयंत्र है जो बड़ी तीव्र गति से काम करता है। पहले न किए जाने वाले कार्य भी इसकी सहायता से किए जाने लगे हैं। जो काम ऐसे थे पहले जो नहीं किए जाते थे, वह आज कंप्यूटर की सहायता से वो भी शुरू कर दिए गए हैं या किए जा रहे हैं। वैज्ञानिक जो विभिन्न ग्रहों पर जा रहे हैं उनमें कंप्यूटर की सहायता बड़ी प्रमुख भूमिका अदा कर रही है। आज जो भी व्यक्ति अलग-अलग ग्रहों पर जा रहे हैं उनमें क्या है, कंप्यूटर ही तो है जिनकी सहायता से वो जा रहे हैं। आज दूरदर्शन पर जो मौसम संबंधी पूर्वानुमान दिखाया जा रहा है कि कल मौसम क्या रहेगा, कल ठंडा होगा, बारिश होगी, उसमें कंप्यूटर की सहायता ही तो ली जा रही है। कंप्यूटर के बिना इम्पॉसिबल हो जाएगा। कंप्यूटर बड़ी मात्रा में सूचनाओं का संग्रहण करता है, हम तक पहुंचा सकता है और यह काम मानव मस्तिष्क द्वारा संभव नहीं है। आमतौर पर कंप्यूटर द्वारा जो भी गणना की जाती है परिशुद्ध होती है, उसमें त्रुटि की संभावना बहुत कम रहती है। क्योंकि कंप्यूटर एक ऐसा संयंत्र है, एक संयंत्र है, इसलिए साधारण व्यक्ति के समान वह थकावट की अनुभूति नहीं करता और ना ही उसका अवधान इधर उधर जाता, ना तो उसका ध्यान इधर उधर जाता है जो वो गलतियां करते। इसलिए उसके द्वारा की जाने वाली गणनाओं में गति होती है और वे ठीक-ठाक भी होती हैं। बहुत रेयर केस में चांस होता है कि गलत हो जाए। कंप्यूटर को चलाने में किसी भी सहायता की आवश्यकता नहीं होती क्योंकि वह एक स्वचालित संयंत्र है। एक बार आदेश पर वो अपना काम शुरू कर देता है, जब उसको ऑर्डर दे देते हैं तो फिर अपना काम करता रहता है और बिना किसी की मदद के उसे पूरा कर देता है स्वयं ही। तो आज का लास्ट स्टेप होगा, कंप्यूटर विविध प्रकार के कार्य कर सकता है। किसी भी गणना को कार्य, गणना का काम ठीक-ठाक करता है। बाह्य जगत में अपनी अदा और प्रदा यानी कि आउटपुट इकाइयों की सहायता से सूचनाएं लाता है, तुलनात्मक क्रिया करता है, आवश्यकता पड़ने पर आंकड़ों को अंदर ही इधर-उधर भेज देता है। तो प्यारे दोस्तों, आज के इस क्लास के माध्यम से हमारा जो चैप्टर चल रहा था वो खत्म हो चुका है। अब जो क्लास होगी उसमें हमारे सामने नया चैप्टर होगा और उस चैप्टर का नाम होगा सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी की प्रस्तावना। अगर आपका कोई और टॉपिक हो, पढ़ने की इच्छा हो या पढ़ना चाह रहे हो तो आप कमेंट बॉक्स में छोड़ दीजिए, मैं देखूंगा कि कितने लोग उसको चाह रहे हैं, उसी हिसाब से मैं आपको अदर टॉपिक्स भी प्रोवाइड करा सकता हूं। बाकी अपनी राय, अपना कमेंट कमेंट बॉक्स में छोड़ दीजिए, मैं आपके सारे कमेंट्स रीड करता हूं और मुझ तक आपकी बात पहुंचती है, तो आप मुझे अपना कमेंट और राय जरूर दिया करिए, ठीक है। ये हमारा अदर यूट्यूब चैनल है, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। आपसे रिक्वेस्ट है कि हमें यहाँ भी फॉलो कर लें, थोड़ा चैनल ग्रो हो जाए, ठीक है। और ये इंस्टाग्राम है और ये टेलीग्राम जहाँ से पीडीएफ मिलती है। चलिए मिलते हैं बहुत जल्दी नेक्स्ट क्लास में।